ठीक है, वर्तमान काल में इन वाक्यों, वर्तमान काल में क्या होता है, क्रिया के जिस रूप से कार्य के वर्तमान समय में होने का बोध हो, मतलब कि प्रेजेंट में होने का बोध हो। जैसे विराट खेल रहा है, प्रीति खाना खा रही है, सूर्य उदय हो रहा है। और जैसे हम, मैं आपको पढ़ा रही हूँ, आप पढ़ रहे हैं, आप देख रहे हैं, आप सुन रहे हैं, तो ये सब क्या है, वर्तमान में चल रहा है। यस प्रतीक बोलिए।
मैम जैसे कि अभी हमारी क्लास चल रही है।
यस बिल्कुल ठीक है, ये सभी क्या है, वर्तमान है। इसमें क्या होता है, रहा है, रहे हैं, रही है, इस टाइप के वर्ड होते हैं। ठीक है, अब वर्तमान के कितने भेद हैं? वर्तमान के तीन भेद हैं। सामान्य वर्तमान, सिंपल। सामान्य में हर जगह क्या आएगा, सिंपल। सिंपली जहां पे हमें ये पता लग रहा है कि प्रेजेंट में, वर्तमान काल में कार्य जो है चल रहा है, तो वो क्या है, सामान्य है, कार्य हुआ है। जैसे कि बादल गरजता है, ठीक है, शेर दहाड़ता है, प्रिया गाती है, तो ये क्या है, वर्तमान काल है, सामान्य वर्तमान काल। ठीक है, फिर है अपूर्ण वर्तमान काल की जो अभी चल रहा है। जैसे अपूर्ण वर्तमान काल, जैसे हम पढ़, मैं आपको पढ़ा रही हूँ तो मेरा पढ़ाना भी चल रहा है ना, मैं पढ़ा तो नहीं चुकी। जैसे ही मेरा पढ़ाना खत्म होगा वो क्या हो जाएगा, आसन्न भूतकाल। ठीक है, पूर्ण वर्तमान कभी नहीं होता, जैसे ही काम पूरा हो जाता है वो क्या बन जाता है, आसन्न भूतकाल। और जब तक चल रहा है तब तक क्या है, अपूर्ण भूतकाल, सॉरी अपूर्ण वर्तमान काल। क्लियर है? ठीक है, पूर्ण वर्तमान काल नहीं होता, ध्यान रखना है। जैसे ही काम वर्तमान काल में काम खत्म होता है वो क्या बन जाता है, आसन्न भूत बन जाता है। समझ आ रही है नवरूप, अभय? ठीक है, जैसे शेर दहाड़ रहा है तो अभी उसका दहाड़ना खत्म नहीं हुआ है, वो दहाड़ रहा है। बादल गरज रहे हैं, अभी गरज रहे हैं, चल रहा है काम। मैं पढ़ा रही हूँ, मेरा पढ़ाना अभी कंटिन्यू है। ठीक है, तो जो भी कंटिन्यू है ना प्रेजेंट में, वो है अपूर्ण वर्तमान काल। फिर है संदिग्ध। संदिग्ध जैसे कि भूतकाल में था उसी तरह यहाँ पर भी संदेह, डाउट होता है, शायद बाहर बारिश हो रही होगी, हम अंदर बैठे हैं, हमें नहीं पता बाहर क्या हो रहा है, शायद बाहर इस टाइम पे बारिश हो रही होगी, तो ये वर्तमान काल में हमें डाउट हो रहा है ना, तो ये क्या है, संदिग्ध वर्तमान। अगर पास्ट में डाउट हो कि शायद कल बारिश हुई थी, शायद अमेरिका में कल बारिश हुई थी, तो ये क्या है, संदिग्ध भूतकाल, जो हम पुरानी बात कर रहे हैं। शायद कल बारिश होगी, तो मैं आने वाले टाइम की जो बात कर रही हूँ उसे बोलेंगे हम संदिग्ध भविष्यत काल, ठीक है। तो ये संदिग्ध जो है ना वो तीनों में है, भूतकाल में भी है, प्रेजेंट में भी है, वर्तमान में भी है और भविष्य यानी कि फ्यूचर में भी है। क्लियर है तीनों? नेक्स्ट है भविष्यत काल। क्रिया के जिस रूप से कार्य के आने वाले समय में बोध होता है कि कार्य जो है ना आने वाले टाइम में होगा। जैसे मैं कल मेरठ जाऊंगा, रोशनी गीत गाएगी, तो अभी ना तो हो चुका है कार्य, ना ही हो रहा है, बल्कि आने वाले टाइम में होगा, तो उसे बोलते हैं भविष्यत काल। भविष्य काल के सिर्फ दो ही भेद हैं, सामान्य भविष्य और संभाव्य भविष्य। सामान्य भविष्य में सिंपली हमें ये पता लगता है कि भविष्य में काम होगा, जैसे प्रेरणा पत्र लिखेगी, अक्षय नोएडा जाएगा, सिंपली पता लग रहा है। और संभाव्य मैंने जैसे कि ऊपर बता ही दिया कि जहां पर संभावना होगी, ठीक है, कि शायद आज राम आ जाए, शायद मुझे देर हो जाए, शायद जो है कल क्लास ना लगाऊं मैं, ये सब क्या है? संभाव्य भविष्य। तो इसके साथ ही बेटा आपका ये टॉपिक कंप्लीट हो गया। हमने सारा पढ़ लिया, वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्य काल।
पूरा वीडियो देखने के लिए और लेटेस्ट एग्जाम अपडेट्स जानने के लिए डाउनलोड करें Career defence school का एंड्रॉयड ऐप।